करीब ग्यारह बिल्डिंग्स के हैंडओवर करने के लिए उन्होंने टेंडर को इनवाइट करने की कार्रवाई की है।
लगभग दस बड़े काम ऐसे हैं जो एक साल से दो साल के बीच के दरमियान में जो पूरे हो चुके हैं, परंतु वो नगर निगम को ना हैंडओवर हो रहे हैं, ना ही उसका संचालन किसी प्रकार से smart city कर रहा है।
जिले में smart city के मुखिया यानी Jabalpur के कलेक्टर भी इस लेट लतीफ़ी को लापरवाही से कम नहीं मान रहे हैं। Jabalpur कलेक्टर दीपक सक्सेना का कहना है कि उन्होंने smart city के लंबित प्रोजेक्ट्स की समीक्षा की है।
आप ये बात सही कह रहे हैं कि उनका संचालन जो है उपयुक्त हाथों में पहुंच जाना चाहिए, ताकि जिस पर्पज़ से वो बनाए गए हैं उस पर्पज़ से उनका उपयोग हो।
शहर को सुंदर और व्यवस्थित बनाने के मकसद से शुरू की गई Jabalpur smart city खुद अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो पा रही है। smart city ने बीते सालों में दर्जनों स्मार्ट प्रोजेक्ट्स पर चार सौ करोड़ रुपयों से ज़्यादा की राशि खर्च कर दी है, लेकिन अधिकांश प्रोजेक्ट अधूरे हैं। जो प्रोजेक्ट पूरे हुए उनका संचालन ही नहीं किया जा रहा है। ऐसे में मल्टी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जैसे प्रोजेक्ट से शुरू न हो पाने से जनता परेशान है। तब Jabalpur के महापौर ने smart city की बेढंगी चाल का विरोध जताया है। इधर कलेक्टर प्रोजेक्ट्स की समीक्षा करने की बात कह रहे हैं। कलेक्टर का कहना है कि इन प्रोजेक्ट्स की समीक्षा के बाद या तो इन प्रोजेक्ट्स को जल्द शुरू किया जाएगा या इन्हें नगर निगम को हैंडओवर दिया जाएगा। आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, ये कहावत तो आपने खूब सुनी होगी, लेकिन Jabalpur smart city पूरे चार सौ करोड़ रुपए खर्च कर हज़ारों की आमदनी भी नहीं कर पा रही है। शहर में पहले ही जनता की सुविधाओं के लिए उपलब्ध प्रोजेक्ट्स को smart city ने और विकसित करने के नाम पर अपने हाथों में ले लिया था। बीते दो से तीन सालों से ये प्रोजेक्ट्स या तो अधूरे हैं या उनका संचालन करने के लिए smart city को कोई एजेंसी ही नहीं मिल रही है। ऐसे में जनता पहले मिल रही खेलकूद, कैफेटेरिया, एम्यूज़मेंट जैसी सुविधाओं से मरहूम हो गई है। इनमें multi sports complex, Gokuldas Dharamshala, convention centre और मल्टी लेवल पार्किंग जैसे प्रोजेक्ट्स तो बनकर तैयार हैं, लेकिन इनके दरवाजे जनता के लिए बंद पड़े हैं। Jabalpur के महापौर ने smart city की इस कार्यशैली पर बड़े सवाल उठाए हैं और प्रोजेक्ट्स को नगर निगम को हैंडओवर देने की मांग की है।
आज बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लंबे समय से, एक साल, डेढ़ साल से और दो साल से जो काम पूरे होके रखे हैं, चाहे वो स्टेडियम हो हमारा रविशंकर शुक्ल स्टेडियम हो, चाहे वहाँ पर जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बना हो, चाहे अन्य जो हमारे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बने हुए हैं, और जो काम चल रहे हैं वो बहुत धीमी गति से चल रहे हैं। ऐसी बहुत सारे काम, लगभग दस बड़े काम ऐसे हैं जो एक साल से दो साल के बीच के दरमियान में जो पूरे हो चुके हैं, परंतु वो नगर निगम को ना हैंडओवर हो रहे हैं, ना ही उसका संचालन किसी प्रकार से smart city कर रहा है, जिसका लाभ पैसा तो सरकार का या आम व्यक्ति के टैक्स का पैसा smart city के रूप में Jabalpur शहर के लोगों के टैक्स का पैसा तो लग गया, परंतु उनको उसका लाभ किसी प्रकार से नहीं मिल रहा है। यह निश्चित तौर पर दुर्भाग्यपूर्ण है और smart city को जल्द से जल्द अपनी ये सारी परियोजनाएं जो लाभ वाली है आम जनता के लिए वो चालू किया जाना चाहिए।
दूसरी तरफ जिले में smart city के मुखिया यानी Jabalpur के कलेक्टर भी इस लेट लतीफ़ी को लापरवाही से कम नहीं मान रहे। Jabalpur कलेक्टर दीपक सक्सेना का कहना है कि उन्होंने smart city के लंबित प्रोजेक्ट्स की समीक्षा की है और अब उनकी कोशिश होगी कि ऐसे प्रोजेक्ट्स का संचालन जल्द शुरू हो जाए।
smart city के प्रोजेक्ट अभी मैंने लास्ट दो दिन पहले देखे हैं सारे, और आप ये बात सही कह रहे हैं कि उनका संचालन जो है उपयुक्त हाथों में पहुंच जाना चाहिए, ताकि जिस पर्पज़ से वो बनाए गए हैं उस पर्पज़ से उनका उपयोग हो, नहीं तो क्या होगा, पड़े पड़े ख़राब होते जाएंगे। <coughs> तो अभी मुझे जो सी ओ smart city हैं उन्होंने जानकारी दी है कि करीब ग्यारह बिल्डिंग्स के हैंडओवर करने के लिए उन्होंने टेंडर को इनवाइट करने की कार्रवाई की है। <coughs> हम जल्दी ही टेंडर को खोल के जो उपयुक्त होंगे उन प्रस्तावों को स्वीकार करके इन इन जो भवन चालू हैं जो उनका चालू कराने का प्रयास उसको करेंगे। यदि टेंडर में उपयुक्त रेट नहीं आए हैं तो कैसे टेंडर को उपयुक्त बनाया जा सकता है उस पर विचार करेंगे।
वैसे तो Jabalpur smart city का कार्यकाल भी तीस जून दो हज़ार तेईस को ही खत्म हो गया था, लेकिन अधिकांश राज्यों की स्मार्ट सिटीज़ में अधूरे प्रोजेक्ट्स को देखते हुए सभी स्मार्ट सिटीज़ का कार्यकाल बढ़ाया गया, जिसके तहत Jabalpur smart city का कार्यकाल भी एक साल बढ़कर तीस जून दो हज़ार चौबीस तक हो गया है। ऐसे में देखना होगा कि कार्यकाल पूरा खत्म होने से पहले Jabalpur smart city जनता के लिए ये प्रोजेक्ट्स कब तक खोल पाती है, जनता को इनका लाभ मिल भी पाता है या नहीं। आप क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे channel I B C twenty four MAHAKOSHAL को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कैमरामैन सतीश सराठे के साथ Vijendra Pandey, I B C twenty four, Jabalpur.